स्वागत है आप सभी लोगों का और इस वीडियो में हम जीपीएससी आरटीओ का प्रोविजनल कट ऑफ डिस्कस करने वाले हैं। रिमेंबर दिस कि ये क्या है, प्रोविजनल कट ऑफ है, ना कि फाइनल कट ऑफ है। इससे पहले भी हमने प्रोविजनल कट ऑफ डिस्कस किया था, but that is according to the provisional answer key. P के जगह पे अब एफ हो गया है, मतलब अब हम फाइनल आंसर की के हिसाब से आपका कट ऑफ डिस्कस करेंगे। ये आपकी वैकेंसी है, इस वैकेंसी के लिए हम कट ऑफ डिस्कस करेंगे, जहां पे टोटल नंबर ऑफ सीट 57 है। आपको पहले से पता है, मैं इसलिए बता रहा हूं कि कोई ऐसा कैंडिडेट इस कट ऑफ को इन फ्यूचर देख रहा है जो इससे पहले इस वैकेंसी के लिए अपीयर नहीं हुआ था, तो उसको एक बेसिक आइडिया हो जाएगी कि ये कट ऑफ था, इतनी वैकेंसी थी, बेसिक चीज़ें। एक चीज़ मैं और आपको यहाँ पे बताना चाहूँगा कि जो मुझ-, मेरे पास डाटा इस बार था वो उतने सफिशियंट डाटा नहीं है कि हम बहुत एक्यूरेट प्रेडिक्शन कर पाएँ। आप में से कुछ 185 लोग ने ही सेकेंड वाला फॉर्म फिलअप किया है, इससे पहले वाले फॉर्म को 250 लोगों ने फिल किया था। इससे पहले जो प्रोविजनल कट ऑफ बना था आपके प्रोविजनल आंसर की के हिसाब से, वहाँ पे 450 लोगों ने डाटा अपना फिल किया था। तो डेटा में थोड़ा सा वेरिएशन भी है, बट मैं मेरे हिसाब से जितना मेरा विजडम है, मैं चीज़ों को किस तरीके से समराइज़ कर सकते हैं, चीज़ों का जो एक तरह से एवरेज किस तरीके से हम ले सकते हैं, बेस्ट पॉसिबल, अ, प्रोविजनल क्या हो सकता है, वो मैंने कोशिश किया अपने तरफ से बनाने का। कोशिश किया है कि कोई इसमें फेक डाटा इंक्लूड ना हो, बट स्टिल मैंने पहले ही कहा कि इसको आपको फाइनल एज्यूम करके नहीं चलना है। और अगर आप मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो ये मेरा Telegram चैनल है, ज्वाइन कर लीजिए, मेरा यूट्यूब भी सब्सक्राइब कर लीजिए आप, और ये मेरा Telegram ग्रुप है जिसपे आप अपने क्वेश्चन डिस्कस कर सकते हैं। यहाँ पे भी आप मुझे ज्वाइन कर सकते हैं, आप मुझे Instagram, Facebook और Twitter पे भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो अब वीडियो को शुरू करते हैं बिना लेट किए हुए। तो सबसे पहले हम प्रोविजनल कट ऑफ डिस्कस करते हैं फॉर इंटरव्यू कॉल। किन लोगों को इंटरव्यू कॉल के लिए बुलाया जाएगा? आप सभी को पता होगा कि जितनी वैकेंसी है उसके 3 टाइम के लोगों को इंटरव्यू के लिए बुलाया जाता है। आपके रिस्पेक्टिव कैटेगरी की जितनी वैकेंसी है उस कैटेगरी के 3 टाइम्स लोगों को बुलाया जाएगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि कितने मार्क्स होंगे ओपन कैटेगरी के जिनको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। तो दैट इज 225 से 227 के बीच एक कट ऑफ हो सकता है। इससे या फिर इससे ऊपर के लोगों को ही इंटरव्यू की कॉल आएगी, इसके बीच के लोगों की मैं बात नहीं कर रहा हूँ। ये मिनिमम कट ऑफ मैं यहाँ पे आपको बता रहा हूँ, ये मिनिमम कट ऑफ है, इससे या फिर इससे ऊपर के लोगों को कॉल आएगा इंटरव्यू के लिए। यहाँ पे 69 मेल कैंडिडेट होंगे, आपके 3 फीमेल कैंडिडेट होंगी, मतलब जो फीमेल के लिए रिजर्व सीट है उसमें से 3 फीमेल होंगी, बाकी सारी सीट्स आपको मेल कैंडिडेट को ट्रांसफर हो जाएगी अकॉर्डिंग टू माई डाटा। मेरे डाटा में 3 ही फीमेल कैंडिडेट हैं जिनके मार्क्स इतना है कि वो कम्पीट कर सकती हैं, जिसमें से एक फीमेल कैंडिडेट मोस्ट प्रोबेबली जितना मार्क्स उन्होंने बताया उसके हिसाब से उनका सिलेक्शन भी तय होगा, वो हम आगे डिस्कस करेंगे फाइनल कट ऑफ।
अगर हम मिनिमम और मैक्सिमम की बात करें तो जो मैक्सिमम जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट हैं जिनके मार्क्स यहाँ पे आपको दिख रहे होंगे 263.5। ध्यान रखना है जनरल कैटेगरी का जो कट ऑफ है इसमें सारे कैटेगरी के वो लोग हैं जो बेसिकली इस मार्क्स से ऊपर हैं, इस मार्क्स पे हैं या फिर इस मार्क्स से ऊपर हैं वो लोग यहाँ पे। ऐसा नहीं कि यहाँ पे जनरल कैटेगरी में ओबीसी को इंक्लूड नहीं किया गया है। सिंपल कट ऑफ जब जनरल कैटेगरी का बनाया जाएगा तो उसमें कोई भी जा सकता है जिसका मार्क्स उस कैटेगरी में फॉल करता है। ईडब्ल्यूएस की बात करें तो ईडब्ल्यूएस में ये डाटा रहेगा आपका 215, 217। इससे पहले अगर प्रोविजनल के हिसाब से हम बात करें तो ये कम था, बट डेफिनेटली सारे कट ऑफ अभी जो फाइनल आंसर की आई है due to the cancellation of 8 questions, जो मार्क्स का वेटेज है वो बढ़ गया है, इसलिए कट ऑफ भी बढ़ रहा है। जो आपने डाटा फिल किया है उसके हिसाब से ये कट ऑफ भी चेंज हुआ है, सब में बढ़ा है, सब में बढ़ा है तो मोस्ट प्रॉब्ली सब में बढ़ना भी चाहिए। तो यहाँ पे 215 टू 217 है, 15 कैंडिडेट को बुलाया जाएगा और यहाँ पे कोई फीमेल कैंडिडेट नहीं है। बाकी जितनी भी कैटेगरी यहाँ पे आपको दिख रही होगी इन कैटेगरीज में कोई भी फीमेल कैंडिडेट नहीं है जिनके मार्क्स इतना है कि उनको इंटरव्यू की कॉल किया जाए या फिर उनका फाइनल सिलेक्शन की प्रोबेबिलिटी बनती है। हालांकि कुछ फीमेल कैंडिडेट हैं यहाँ पे ओबीसी कैटेगरी में और एससी कैटेगरी में, बट उनके मार्क्स उतना नहीं है कि उनको कॉल किया जाए। अगर हम ओबीसी की बात करें या एसईबीसी जिसे कहते हैं उसकी बात करें तो ये अराउंड होगा 210 टू 212 के बीच में। यहाँ पे 39 लोगों को कॉल किया जाएगा। इसी तरीके से एससी कैटेगरी का 175 टू 117, उसी तरीके से एसटी कैटेगरी के भी आपको मार्क्स दिख रहे होंगे। अगेन मैं रिपीट कर रहा हूं कि ये मिनिमम मार्क्स है, इससे या इससे ऊपर के लोगों को इंटरव्यू का कॉल दिया जाएगा। अब आपके पास इंटरव्यू का कॉल आ गया, आप सभी को पता है जो इंटरव्यू है दैट इज 25 मार्क्स। और पिछले 2 ईयर की अगर आप एनालिसिस देखते हो पर्टिकुलर इसी एग्जाम की, एमवीआई के एग्जाम की, तो वहां पे मिनिमम 6 मार्क्स मिले हैं और मैक्सिमम 21 मार्क्स मिले हैं। ध्यान से सुनना, फाइनल कट ऑफ में बहुत सारी चीजें हैं, आपको ध्यान देना है यहाँ पे। अब ये जो मैंने 300 में मार्क्स बनाया है, जितने लोगों का सिलेक्शन, अब जितनी सीट है केवल उतना ही लोगों को मैंने यहाँ पे लिया है, ध्यान देना। इससे पहले 3 टाइम हमने लिया था, अब केवल उतना ही लोगों को लिया है जितनी आपके रिस्पेक्टिव कैटेगरी में सीट है और आपके रिस्पेक्टिव कैटेगरी के लोगों को ही यहाँ पे इंक्लूड किया गया है। ये जो कट ऑफ है इस पे बहुत ज़्यादा आपको फोकस नहीं करना है क्योंकि यहाँ पे वेरिएशन होगा। कैसे वेरिएशन होगा वो आप समझ लो। जैसे मैंने आपको बताया कि फाइनल सिलेक्शन के लिए जनरल कैटेगरी में 252 मार्क्स से लेके 257 मार्क्स के बीच का कट ऑफ रह सकता है। Again this is the minimum cut off, ठीक है, ये मिनिमम कट ऑफ है, इससे या इससे ऊपर वाले लोगों का ही सिलेक्शन होगा according to the data you filled, जो आपने डाटा फिल किया है उसके हिसाब से। अब यहाँ पे सोच के देखिए कि मान लीजिए किसी कैंडिडेट का 240 मार्क्स नहीं है, मान लीजिए उसका 235 मार्क्स है और उसको 20 मार्क्स मिल जाता है इंटरव्यू में, क्योंकि मैक्सिमम 21 मार्क्स तक मिले हैं, तो ये हो जाएगा आपका 5, ये 255 हो जाएगा, मतलब अगेन ये इस कैटेगरी में आता है।
तो आपको ये कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए कि मेरा रिटेन में 240 के बीच में नहीं है तो मैं जनरल कैटेगरी के बीच में सेलेक्ट नहीं होऊंगा। Definitely it will depend upon your interview performance. बहुत सारे लोग, पिछले बार का आप रिजल्ट देखोगे तो बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनके 6 मार्क्स हैं वो सेलेक्टेड हैं, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनके 20 मार्क्स हैं वो सेलेक्टेड नहीं हैं। तो दोनों प्रोबेबिलिटी होती है, कम मार्क्स पाके अगर आपके रिटर्न में ज़्यादा है तो सिलेक्शन हो सकता है, ज़्यादा मार्क्स पाके अगर आपके रिटर्न में कम मार्क्स हैं तो सिलेक्शन हो सकता है। तो आपको केवल इसी मार्क्स पे स्टिक नहीं हो जाना है, ये सारे कैटेगरी में एज इट इज अप्लाई होता है अगर आपके रिटर्न में कम मार्क्स है, क्योंकि यहाँ पे गैप बहुत ज़्यादा जनरेट हो सकता है। हो सकता है बहुत सारे लोग ऐसे हैं, आप लिस्ट आज डाउनलोड करके देखिएगा, जो रिटर्न के टॉपर्स हैं, जो रिटर्न के टॉपर हैं उनको मिनिमम मार्क्स मिले इंटरव्यू में। तो आप ये कंफ्यूजन में मत रहो कि जो लोग रिटर्न में बहुत अच्छा किए हैं वही लोग इंटरव्यू में अच्छा करेंगे। जिनका रिटर्न खराब गया है किसी रीजन से, अगर वो प्रैक्टिस करते हैं, अच्छे से इंटरव्यू की प्रिपरेशन करते हैं तो उनका भी इंटरव्यू अच्छा होगा। अगर आपको लगता है कि नहीं ये सारी चीज़ें कैसे मान लें, तो आप 2-3 साल का मैं आपको, आपको दिखा दूंगा, कट ऑफ दिखा दूंगा, रिजल्ट तो नहीं दिखाऊंगा। रिजल्ट आप जीपीएससी पे जाके देख सकते हो, 60, 17, 17, 18 का रिजल्ट उनके पास है। वहां पे आपको देखने को मिलेगा कि रिटर्न में किसी के 239, 230, 235 मार्क्स हैं, बट इंटरव्यू में उनको मिले हैं फाइव, अरे sorry six marks, seven marks, eight marks, nine marks, इस तरीके से मार्क्स मिले हैं। हालांकि उनका सिलेक्शन हुआ है क्योंकि रिटर्न में ज़्यादा है, बट स्टिल इंटरव्यू में उनको कम मार्क्स मिले हैं। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनके रिटर्न में कम है बट इंटरव्यू में बहुत अच्छे मार्क्स मिले, उनका भी सिलेक्शन हुआ है। तो आपको ध्यान देना है। ईडब्ल्यूएस के लिए ये कट ऑफ काफी बड़ा है। पिछली बार ये कट ऑफ था प्रोविजनल के हिसाब से टू टू एट के अराउंड, अब ये two thirty eight, two thirty five के आसपास चला गया है। और यहाँ पे गैप भी काफ़ी जनरेट हो रहा है जनरल के कट ऑफ में और ईडब्ल्यूएस के कट ऑफ में, ओबीसी के कट ऑफ में, एससी एससी के कट ऑफ में, एसटी एससी के कट ऑफ में, सारे कट ऑफ में आपको गैप भी दिख रहे होंगे टेन टेन मार्क्स का, क्योंकि मैंने कुछ टॉलरेंस भी लिए हैं। मैंने 2 से 3 नंबर के टॉलरेंस लिए हैं क्योंकि वो वेरिएशन हो सकता है, प्रोबेबिलिटी है, क्योंकि मैंने जो डाटा मैच किया आपने पिछली बार जो भरे थे, अभी जो भरे थे उस डाटा में थोड़ा वेरिएशन है, तो कुछ हेल्प मैंने प्रीवियस ईयर के डाटा से लिए हैं, मतलब प्रीवियस टाइम के डाटा से लिए हैं, कुछ अभी के डाटा से लिए हैं, और दोनों को कैलकुलेट करके एक मोस्ट प्रोबेबल रिजल्ट क्या हो सकता है उसके हिसाब से मैंने ये बनाया है। ठीक है, एससीबीसी की बात करें तो कट ऑफ आपको दिख रहा होगा 225, 227। ये कट ऑफ देखने के बाद बहुत सारे लोगों का मुझे पर्सनल मैसेज आता है कि मेरा टू वन फाइव मार्क्स है, सपोज किसी का मैसेज ऐसे पिछली बार आप लोगों ने किया था इसलिए मैं बता रहा हूँ, बहुत सारे लोग ऐसे मैसेज कर देंगे कि मेरा 215 है, अब क्या मुझे इंटरव्यू की प्रिपरेशन करनी चाहिए? तो देखो आपको बिल्कुल करनी चाहिए इंटरव्यू की प्रिपरेशन, इससे कम मार्क्स हैं तो आपको स्टिक नहीं हो जाना है इस पर। मैंने पहले भी कहा कि यहाँ पे इंटरव्यू में वेरिएशन देखो आप कितने मार्क्स का वेरिएशन है, यहाँ पे 15-16 मार्क का वेरिएशन आ सकता है, तो यहाँ पे 15-16 मार्क्स तो कंपनसेट हो सकते हैं ना, तो आपको स्टिक नहीं होना है इस पे।
अब ये फाइनल कट ऑफ भी आपको ध्यान रखना है, आपको ये ध्यान रखना है कि आपके मार्क्स कितने हैं और मैक्सिमम कितने मार्क्स लाके आप इस रेंज में आ सकते हो। आपको ये रेंज ध्यान रखनी है, ये रेंज ध्यान नहीं रखनी है। और ये ध्यान रखना है कि मिनिमम 6 मार्क्स, मैक्सिमम 21, 21 तक दिया गया है। बहुत अच्छे कैंडिडेट को 22 भी मिल सकता है, 25 भी मिल सकता है, कोई रिस्ट्रिक्शन तो है नहीं। तो आप प्रिपरेशन करें बेस्ट लाने का इंटरव्यू में, क्योंकि बहुत कंपटीशन है, बहुत वेरिएशन होगा यहाँ पे मार्क्स का इंटरव्यू के वजह से। एससी कैटेगरी का ये 217 है, काफ़ी चेंजेज हुआ है एससी कैटेगरी में। पिछली बार ये 200 के आसपास था, 20 मार्क्स के अराउंड बढ़ रहे हैं। एससी कैटेगरी में भी उसी तरीके से वेरिएशन है। मतलब इन शॉर्ट हम ये कह सकते हैं कि जो आपकी फाइनल आंसर की आई है, एवरी कैंडिडेट जो कैंडिडेट यहाँ पे सेलेक्ट होगा, अराउंड अराउंड सारे कैंडिडेट्स के मार्क्स पहले से इंक्रीज हुए हैं। ऐसा बहुत कम देखने को मुझे, कम क्या नहीं के बराबर मिला कि कोई कैंडिडेट ऐसा है जो कह रहा हो पहले उसके मार्क्स ज़्यादा थे, जो फाइनल आंसर किया है तो उसके मार्क्स घट गए हैं। जिन लोगों ने भरा है मैक्सिमम लोगों के मार्क्स बढ़े ही हैं, इसीलिए कट ऑफ भी आप लोगों का बढ़ रहा है, तो कट ऑफ चेंज हुआ है। बट आपको ये ध्यान रखना है कि फाइनल जो सिलेक्शन होगा इस रेंज में होगा। आपके मार्क्स कितने हैं आप देख लीजिए, मिनिमम और मैक्सिमम इंटरव्यू के मार्क्स देख लीजिए और आप एडजस्ट कर लीजिए कि मैं इस रेंज में आ रहा हूं कि नहीं। अगर रेंज के आसपास है या 5 टू 10 मार्क्स का वेरिएशन है तो डेफिनेटली आपको इंटरव्यू की प्रिपरेशन करना चाहिए। मैं सजेस्ट करूंगा अगर आपको 20 मार्क्स या उससे ज़्यादा का वेरिएशन है तो थोड़ा आपको क्लास 3 पे फोकस करना चाहिए। 10 टू 15 मार्क्स का वेरिएशन है इससे इंटरव्यू के बाद भी, तो भी आपको इंटरव्यू की प्रिपरेशन करना चाहिए। फाइनली आप मान लीजिए इससे 5 टू 10 मार्क्स पिछड़ रहे हैं, 15 मार्क्स पिछड़ रहे हैं आप अपने इंटरव्यू के मार्क्स ऐड करने के बाद भी, तो भी आपको इंटरव्यू की प्रिपरेशन करना चाहिए, क्योंकि ये प्रोविजनल है, फाइनल नहीं है। बट ये भी नहीं कि बहुत ज़्यादा आप पिछड़ गए हैं, 20 मार्क्स 30 मार्क्स पिछड़ रहे हैं इस कट ऑफ से इंटरव्यू के मार्क्स ऐड करने के बावजूद, तो फिर आपको क्लास 3 पे फोकस करना चाहिए या फिर दूसरे पेपर्स जो आपने भरे हैं उस पर फोकस करना चाहिए। ये मेरी एडवाइस है। ये एडवाइस मैं पहले इसलिए दे रहा हूं क्योंकि आप लोग जैसे ही मैं कट ऑफ पब्लिश करूंगा आप लोगों के मैसेज आएंगे और आप पर्सनल मैसेज करके ये पूछोगे कि मेरे इतने मार्क्स हैं, मुझे इंटरव्यू की प्रिपरेशन करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। इसीलिए मैं पहले ही आपको बता रहा हूँ कि ये मार्क्स ध्यान रखिए, आपको इसके रेंज में आना है, बट जरूरी नहीं कि इस रेंज में रहेंगे तभी सिलेक्शन होगा। आसपास भी आ रहे हो आप तो भी आपको प्रिपरेशन करना चाहिए। This is my advice. अब बाकी आपके ऊपर डिपेंड करता है आप जैसा सोचते हो। स्टिल आपके मन में कोई डाउट है तो जरूर मैसेज करिएगा, ऐसा कुछ रिस्ट्रिक्शन नहीं है, मैं रिप्लाई भी करूंगा आप लोगों का। अब हम लास्ट ईयर के जो कट ऑफ, जो लास्ट इससे पहले जो वैकेंसी आई थी उसकी बात कर लेते हैं। यहाँ पे देखो टोटल सिलेक्शन था 50, वैकेंसी 50। अब यहाँ पे ये 50 16 का है, अब 16 17 का आप देख भी सकते हो। यहाँ पे जो कट ऑफ है ये कैटेगरी वाइज दिया गया है।
इस बार का कट ऑफ जो है ये 25 मार्क्स चेंज हुआ है। मैं कह रहा हूं कि 251 के आसपास जनरल कैटेगरी के लोग सेलेक्ट होंगे। एक्सपेक्टेड भी है किसी के आसपास जाएगा, क्योंकि पेपर आपका बहुत ही आसान था, इतना आसान पेपर था टेक्निकल का आपका, आपके दूसरे पेपर भी आसान से, तो डेफिनेटली कट ऑफ तो बढ़ेगा ही। आई इस पेपर को आप मैच करोगे तो आपको लगेगा कि इस पेपर से काफ़ी आसान पेपर आपको दिया गया था, इसलिए कट ऑफ बढ़ने के चांसेज हैं और बढ़ेगा ही डेफिनेटली, जैसे आप लोगों ने मार्क्स फिलअप किए हैं। इससे पहले इससे पहले कट ऑफ काफ़ी कम था, बट डेफिनेटली आपको पता है कि डे बाय डे यहाँ पे तो ईयर्स निकल गए, ये 15 16 का है, नियर अबाउट 5 ईयर हो गए, तो डे बाय डे अगर आपका कट ऑफ बढ़ रहा है तो ये तो ईयर्स निकल गए, तो कट ऑफ तो डेफिनेटली बढ़ेगा। तो ये कुछ प्रीवियस ईयर के कट ऑफ हैं, ये उन लोगों के लिए हैं जो फ्रेशर्स हैं, वो देखें कि किस तरीके से कंपटीशन लेवल बढ़ रहा है, आपको किस तरीके से खुद को प्रिपेयर करना है कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए। तो बेसिकली यहाँ पे 99 पोस्ट भी थी, ये भी ध्यान रखना है, काफ़ी ज़्यादा पोस्ट थी, ज़्यादा पोस्ट होती तो definitely cut off fall down होगा, बट यहाँ पे पोस्ट भी कम है इसके कंपेरिजन में, इसलिए भी चांसेज है कि कट ऑफ आपका बढ़े। तो this is the end of this video, thank you so much for watching this. मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए all the best, good luck. और यहाँ तक आ गए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, चलिए।